So hi everyone, welcome back to my new vlog आज की वीडियो में मैं आपको बताऊँगा आप सामने जो ये बाइक देख रहे हो ये है अपनी new Himalayan 450 और आज की वीडियो में मैं आपको बताऊँगा ये जो बाइक है, इसकी total on-road cost किया है और इसको आप minimum down payment पे आप कितनी की ले सकते हो और इसका complete price बताऊँगा और company इस bike के साथ आपको क्या-क्या provide कर रही है सबसे पहले मैं आपको इसकी look दिखा देता हूँ बाइ चारो तरफ से आप इसकी look देख सकते हो left, right और front से भी आपको मैं एक पर दिखा देता हूँ कि जो यह bike है कितनी जबरदस्त bike बना रखी है fully LED headlight में आ रही है यह bike तो चलिए video start करते हैं सबसे पहले हम इसके pricing की बात करेंगे जो यह bike है यह Himalayan 450 handlebrack है जो की top model है सबसे पहले इसका जो एक showroom है एक showroom मैं बता देता हूँ 2,84,000 रुपे इसका एक showroom है क्योंकि यह top model है इसका जो एक showroom लेगा 2,84,000 रुपे रहेगा उसके बाद हम RTO की बात करते हैं RTS में देली का 8% निकल जाएगा एक showroom का जो 30,250 है insurance आपका 21,122 रुपे है total cost जो आईगी इस bike की 3,28,422 रुपे आईगी इसके बाद बाइक के साथ आपको क्या-क्या मिलने वाल है वो मैं आपको बता देता हूँ बाइक के साथ एक आपको helmet मिल जाएगा 4 साल की warranty प्लस 40,000 किलोमेटर की warranty मिल जाएगी इसमें 4 सर्विस में जिसमें labor charge आपका free रहने वाला है bike की RC आपको 15 दिन के अंदर अंदर मिल जाती है number plate आपको मिल जाएगी उसका कोई charge नहीं है 2 साल का roadside assistant मिल जाएगा 3,34,000 के price में अगर आप 3,34,000 का price लेते हो तो अब हम बात करते हैं इसके finance की on road हमने लिए इसमें 3,34,000 रुपे loan amount हमने 3,000,000 रुपे लिए जो की 90% तक हो जाएगा मतलब आप अगर इस bike को लेना चाहते हो 90% तक loan करा सकते हो और जिससे 3,000,000 निकल लिए उसके बाद हम 34,000 down payment है HP का इसमें 500 रुपे एड हो जाता है जो की government charge रहेगा stamp duty का इसमें 918 रुपे charge रहेगा जो की bank का charge है ठीक है तो total जो अपनी down payment बनेगी 35,418 रुपे बनेगी जिसमें including charges बताएं इसके अलाबा आपका कोई charge नहीं लगेगा ठीक है तो total down payment बनेगी 35,418 रुपे अब हम इसमें EMI की बात करें तो EMI का भी मैं option बता देता हूँ कि हमें EMI में क्या-क्या देखने को मिल जाएगा 18,760 रुपे की आपकी 18 EMI आएगी जो की date साल के लिए valid है उसके बाद दो साल की जो आएगी 14,617 रुपे आएगी जो की 24 महीन ही के लिए valid है 10,473 रुपे की 36 मत की यह महीं आएगी जो 3 साल के लिए है और 8,425 रुपे की आपकी 4 साल की आएगी जो की 48 मत के लिए है उसके बाद देख सकते हो भाई डेट साल, दो साल, तीन साल, मैक्सिमम चार साल तक इसका लौन हो जाएगा आपका और इसमें जो document required रहेंगे pen card, adhar card, electricity, will, दो, check, एक photo required रहेंगे ठीक है उसके बाद इसमें जो rate of interest लगा है 8.17 यह flat का है reducing में देखो के तो reducing में आपको 15.50 का rate of interest आएगा ठीक है और जो यह scheme है यह HDFC bank की मैं आपको scheme दे रहाँ और इसमें processing fees zero हो जाएगी इसमें कोई processing fees नहीं लगीगी सिर्फ stamp duty के जो 918 रुपए वो fix से होते हैं ठीक है, इसके अलावा आपको कोई charge नहीं देना है जैसा कि मैंने आपको बताई यह HDFC की scheme है आप nearby store जाके HDFC की scheme यह ले सकते हो और अगर आप Delhi से हो तो Delhi में हो तो मेरे को contact भी कर सकते हो मैं showroom का आपको address और number आपको mention कर दूँगा कि इस bike को आप कैसे ले सकते हो ठीक है, इसका आप screenshot भी ले सकते हो और जैसा कि मैंने आपको इसकी down payment के बारे में बताया EMI के बारे में बताया इस bike का जो waiting time है अगर आप आज book कराते हो तो लगबग डेट से दो महीने में यह bike आपको मिल जाएगी और अगर आप Himalayan 450 लेने का plan कर रहे हो तो मैंने इसकी बहुत सारी तो वीडियो को like कर देना चैनल को subscribe कर देना मिलते हैं next informative वीडियो में तब तक लिए जैहिंग जैवारत